SD24 news में आपका फिर से इस्तकबाल है। आज भी हमेशा की तरह कुछ headlines के बाद भारत से एक अहम खबर पर रोशनी डालेंगे। सुप्रीम कोर्ट के वकीलों ने EVM के खिलाफ कानूनी युद्ध शुरू किया, मिस्ड कॉल के लिए जारी किया नंबर, तो बने रहे हमारे साथ आखिर तक।
अन ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु।
अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह।
أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم rétabli إسلام حبيبتي.
Oh.
أخبارك هنا بريلا. Merci.
भारत के मशहूर शायर मुनव्वर राणा नहीं रहे। इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन। ग्लोब आई न्यूज़ को दी इंटरव्यू में president of European Islamic Organisations Abdullah bin Mansoor ने बताया कि गजा पर इजराइल ने किए हमले के बाद पिछले सौ दिनों में फ़िलिस्तीनी लोगों के मजबूत ईमान, सब्र और उनके जज्बे से मुतासिर होकर इस्लाम अपनाने वालों की तादाद में चार सौ फीसद का इजाफा हुआ है। फ्रांस में बीस हज़ार से ज़्यादा लोगों ने सिर्फ मुजाहिदों की क्लिप्स देखकर इस्लाम अपनाया है, जबकि फ़िलिस्तीनियों के सब्र से मुतासिर होकर हज़ारों लोगों ने इस्लाम अपनाया है। पिछले सौ दिन में गजा की एक सौ चौदह मस्जिदों को इजराइल की बमबारी ने शहीद कर दिया, जिसमें गोला बारूद अमेरिका का इस्तेमाल किया गया और साथ सहयोग ब्रिटेन का था। पूरे फ़िलिस्तीन में तकरीबन दो सौ मस्जिदों को नुकसान पहुंचाया गया। भूख, गरीबी और जुल्म के साथ इजराइल के जरिए कत्लेआमा के माहौल में जी रहे सैकड़ों पैगंबरों के वारिस फ़िलिस्तीनी लोग अनाज से भरा ट्रक आने की जानकारी मिलने के बाद सड़कों पर निकले। इस वक्त इजराइल की ज़ॉम्बी सेना ने गोलियां चलाई, जिसमें तीन लोगों के शहीद होने की खबर है। कल रात बहुत सारे सब्सक्राइबर्स, व्यूअर्स और हमारे SD24 News को चाहने वाले भाइयों, बुजुर्गों और बहनों ने गिफ्ट या साथ सहयोग की नीयत से super thanks and QR code के जरिए अपनी मोहब्बत जाहिर की, जिसके लिए आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया।
जो भी साथी इस EVM हटाने के लिए संकल्पबद्ध हैं, जो भी EVM के विरोध में हैं, वो साथी इस मिस कॉल वाला नंबर जो अब हम घोषित करें, इस पर मिस कॉल करें, बात ना करें साथी, केवल मिस कॉल करें।
साथियों, SD24 के इंटेलेक्चुअल ऑडियंस, पिछले दस साल से EVM यानी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को लेकर कई तरह के सवाल उठाए जा रहे हैं। कहीं वोटर से ज्यादा वोटिंग, कहीं अधिकारियों के घर पर वोटिंग मशीन का मिलना, कहीं उम्मीदवारों को खुद का वोट नहीं मिलना जैसी कई खबरें देखने को मिलती है। और EVM को लेकर हर चुनाव के बाद कोई ना कोई राजनीतिक पार्टी बैलेट पेपर से चुनाव करने के लिए चार दिन उछल कूद करती है और खामोश हो जाती है।
लेकिन इस बार ये लड़ाई आर पार की होगी, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। इस सिलसिले को 10 साल गुजर गए, लेकिन इस साल अधिवक्ता महमूद प्राचा और अधिवक्ता भानु प्रसाद ने EVM के खिलाफ जोरदार आंदोलन शुरू कर दिया है। अधिवक्ता भानु प्रताप और महमूद प्राचा ने चुनाव आयोग से 50 EVM मांगे और चैलेंज किया कि पब्लिक प्लेस में EVM को हैक करके दिखाएंगे। लेकिन उधर चुनाव आयोग ने EVM सुरक्षित होने की बात की है। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था कि EVM से पारदर्शी चुनाव नहीं हो सकता और EVM के साथ वीवीपैट मशीन लगाने का आदेश दिया था। आज एडवोकेट भानु प्रसाद और महमूद प्राचा ने एक मोबाइल नंबर जारी किया है और लोगों से अपील की है, जो भी EVM को बंद करवाना चाहते हैं और बैलेट पेपर से चुनाव करवाना चाहते हैं, वो इस नंबर पर मिस कॉल करें। तो मिलते हैं एक और ज़बरदस्त जानकारी के साथ। तब तक के लिए फ़ी अमानिल्लाह। आप देख रहे हैं सोशल डेमोक्रेटिक न्यूज़ SD24।